Assalamu alaikum my dear students. How are you all? I hope all of you are fine. Today our topic is chapter number 5, textual questions of chapter number 5. That is page number 57 of your English book, class 6. Turn page number 57. हाँ तो जैसे कि हमने प्यारे बच्चों जैसे कि हमने इस चैप्टर को कंप्लीट किया है the Kashmiri shawl जिसका नाम है आज हमें इसके सवालात करने हैं तो we have do today the textual question तो इस तरह से आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है वो इस तरह से है what do you understand by the Talim who writes it how is pashmina second question number second how is pashmina obtained how it is different from other types of wool how did the Europeans come to know about the Kashmiri shawl? And question number four is what is the other name of the designer of the Kashmiri shawl? इस तरह से इन क्वेश्चन को आज हम करी करने जा रहे हैं। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन जो है जैसा कि आपने पढ़ा है क्वेश्चन नंबर वन जो है what do you understand by Talim the who writes it तालीम हम किससे कहते हैं और कौन इसको लिखता था? जैसे कि आपकी बुक पे पेज नंबर फिफ्टी फाइव पे यहाँ पे दिया गया है कि जो तालीम होती थी it's a pattern master जो इस पैटर्न को बनाता था डिज़ाइन को बनाता था, उस मास्टर को हम तालीम गुरु कहते थे। Who writes the instruction down using the traditional signs वो इन राइटिंग्स को, वो लिखता था इन डिज़ाइंस को, इस uh, जो शॉल के अल्फ़ाबेट अल्फ़ाबेट डिज़ाइंस होते हैं उनको लिखता था, ये वीवर्स को हेल्प देते थे। It is basically the transcription जो वीवर्स को तालीम दी जाती, लिखे जाए किस तरह का जो लूम पे वो अपने सामने रखते थे कि किस तरह से हमें शाल का डिज़ाइन बनाना है, किस तरह से धागे जो है इसके जोड़ने हैं। तो इसको हम तालीम कहते हैं। एक ये पेपर पे मैंने आपको एक फ़ोटोग्राफ में भी दिखाया कि किस तरह से ये फ्रंट पे, लूम के फ्रंट पे रखा जाता था, तो किस तरह से ये डाउनवर्ड से काम करते थे और जो इसको सिखाता था वो पैटर्न मास्टर, उसको हम तालीम गुरु कहते थे। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन का जवाब जो है वो आप इस तरह से लिखेंगे। Talim is a transcription और set of instruction set of instruction किस तरह से हम इंस्ट्रक्शन देंगे? Instruction used by the weave shawls कि किस तरह से हम शॉल को बनाएँगे, उसकी इंस्ट्रक्शन जो है उसको हम तालीम कहते हैं। तालीम is written by तालीम गुरु, इसको तालीम गुरु या तालीम मास्टर भी कहते हैं, गुरु मीन्स टीचर। तो इन ट्रेडिशनल साइंस और शॉल अल्फ़ाबेट्स ये इनको लिखता था और लूम के फ्रंट पे रखा जाता था और इसमें इंस्ट्रक्शन मिलती थी कि किस टाइप का हमें शॉल बनाना है, किस टाइप का डिज़ाइन बनाना है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर टू जो है वो है how is pashmina obtained and how it is different from other types of wool. आपको पता ही पश्मीना मैंने आपको बताया, पश्मीना जो है एक वाइल्ड गोट का के जो फर होते थे उससे छाती के फर जो होते थे उनसे लिया जाता था और ये बहुत सॉफ्ट डेडिकेट होते थे, बहुत सॉफ्ट होते थे, बहुत नाजुक होते थे और ये जो है बहुत एक्सपेंसिव होता था क्योंकि वाइल्ड गोट हर जगह पे नहीं मिलती, वो रेयर होती है। इस तरह से बहुत ज़्यादा महंगा होता था, इसीलिए इसकी यही एक खासियत है कि बाकी वूल से जो हमारे पास जो होते हैं मुख्तलिफ़ है, क्योंकि एक डिफरेंट टाइप ऑफ़ वूल होता है जो हमें किल गोट से, वाइल्ड गोट से मिलता है। तो इस तरह से इसका आंसर आप लिखेंगे, Pashmina is obtained from the waste hair of the kill goat. Pashmina हमें कहाँ से मिलता है? जो वाइल्ड गोट होती है, जिसको किल कहते हैं, वाइल्ड गोट जो सेंट्रल एशिया और हाई अल्टीट्यूड सब तिब्बत में हमें मिलते हैं, वह वो जो है उसके जो इसके सीने के बाल जो होते हैं, उसकी छाती के बाल जो होते हैं, फर जो होता था, उससे मिलता था। It is different from other wools. क्यों other? Because it is soft. ये बहुत सॉफ्ट मुलायम होता है, डेलिकेट नाजुक होता है, and it's very much expensive, और ये बहुत महँगा होता है, इसीलिए ये बाकी वूल से जो है डिफरेंट है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो है how did Europeans come to know about the Kashmiri shawl. Europeans जो अंग्रेज़ लोग हैं उनको कैसे पता चला Kashmiri shawl के बारे में, और आ, उन्हें कैसे इस आ, इस शॉल के बारे में यूरोपियंस को पता चला। तो कहते हैं Europeans came to know about the Kashmiri shawl through through Bernier. Bernier जो है वो विजिटेड कश्मीर इन 1964। बर्नियर जो है एक इंग्लिश जो है हिस्टोरियन था, वो 1964 में उसने विज़िट किया, वो यहाँ पे आया, कश्मीर में आया, तो यहाँ पे उसने देखा कि ये एक अलग टाइप का जो है कपड़ा है, ये जो अलग टाइप की डेलिकेसी है इसको, ये बहुत एलिगेंट है, ये बहुत सॉफ्ट है। तो उसने इसकी बहुत तारीफ़ की, अपनी बुक्स में भी लिखा है बर्नियर ने। तो उसने कहा कि ये कोई मामूली कपड़ा नहीं है जो हमें बाकी स्टेट्स में मिलता है, इसकी सॉफ्टनेस और डेलिकेसी जो है इस शॉल की, वो उसने कहीं नहीं देखी थी। तो वो हैरान हो गया और वो इसकी तारीफ़ जो है करता रहा। इस तरह से अंग्रेज़ों को इस बारे में पता चला। यूरोपियंस के साथ साथ हम देख लें फ्रेंच ने भी इसका बहुत सारा यूज़ किया, ये मैंने आपको पढ़ा। तो इस तरह से इसका आंसर आप लिखेंगे। Europeans came to know about the Kashmiri through French Bernier. Europeans को बर्नियर की वजह से पता चला। Who visited Kashmir in 1964। उसने कश्मीर जो है विजिट किया, वो आया, विजिट मीन्स वो आया कश्मीर 1964 में, और उसने इसके बारे में लिखा, अपनी बुक में इसके बारे में लिखा about the pashmina shawl, softness इसकी, डेलिकेसी इसकी, और इस शॉल के तारीफ़ें बहुत अपनी बुक में उसने की है। तो इस तरह से जो है these Europeans came to know and they were aware about the shawl. तो क्वेश्चन नंबर जो है वो है four, what is the other name of designer of the Kashmiri shawl. Kashmiri shawl के का एक डिज़ाइन जो होता है उसका दूसरा नाम क्या है? ये बहुत आसान है, इसको हम कश्मीरी में जो है कश्मीरी नाम भी दे सकते हैं, नकाश इसको कहते हैं। तो नकाश जो है is the other name for the design of Kashmiri shawl. इस तरह से ये आप लिखेंगे, नकाश is the other name for the designer of Kashmiri shawl. Question number five, question number five जो है वो आपकी बुक पे है कि who brought the shawl to Kashmir. Kashmir में कैसे हमें ये शॉल के बारे में आया, किसने शॉल इंडस्ट्री जो है फर्स्ट कश्मीर में सेट की, how do you know, आपको किस तरह पता चला। तो ज़रा आप मुझे बताइए कश्मीर में जो है किसने जो है शॉल जो है वो लाया, शॉल इंडस्ट्री किसने फर्स्ट कश्मीर में लाई और आपको किस तरह से पता चला।
हम्म ये मैंने पढ़ाया है। ज़ैनुल आबिदीन नाम याद आया? ज़ैनुल आबिदीन जिसको बड़शाह कहते थे। तो बड़शाह ने इस Kashmiri shawl इंडस्ट्री को यहाँ लाया। बड़शाह ने, आपको पता है, बड़शाह ने वहाँ से कारीगर लाए, ईरान से कारीगर लाए, उनको यहाँ बोला कि आप यहाँ के लोगों को भी सिखाओ कि शॉल के बारे में। तो बड़शाह जो है he brought the credit for setting up first industry shawl industry in Kashmir goes to Zainul Abidin. तो the credit for starting shawl industry goes to Zainul Abidin, जिसको हम बड़शाह कहते थे। According to the Karl von Hügel, जो जो कश्मीर आया था 1836 में, the Sultan summoned in fifteen century highly skilled weaver Nagaz Beg from Turkestan. आपने देखा, उसने लिखा कि सुल्तान ने समन दी नगज़ बेग को, स्किल्ड वीवर जो नगज़ बेग था उसको कहाँ से, तुर्किस्तान से उसको बुलाया, उसको कश्मीर में इंट्रोड्यूस करवाया कि यहाँ पे Kashmiri shawl इन लोगों को सिखाओ। इसका मतलब ये कारीगर जो थे बेसिकली ये तुर्किस्तान का, तुर्किस्तान के थे, तो उन्होंने कश्मीरियों को सिखाया। तो इस तरह से इसका आंसर लिखेंगे आप। Sultan Zainul Abidin brought the shawl to Kashmir. Karl von Hügel, a well-known historian, visited Kashmir in 1836 and wrote, the Sultan summoned skilled weavers, जिसको मगज़ बेग कहा जाता था, and introduced Kashmiri shawl in Kashmir. तो उसने उसको समन भेजी, उसको पैगाम भेजा कि आप हाजिर हो जाए मेरे दरबार में, और वहाँ पे उसको बताया कि आप कश्मीर के लोगों को ये फ़न सिखाइए, ये हुनर सिखाइए कि किस तरह से शॉल बनाते हैं, जो कि तुर्किस्तान से आया था। ये एक वेल नोन हिस्टोरियन है कार्ल वॉन ह्यूगल, जिसने अपनी बुक में ये लिखा है। तो I think it is enough for today. Thank you, thank you so much.